नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। इस वक्त की बड़ी खबर Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की कैबिनेट से जुड़ी हुई है। दरअसल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की कैबिनेट की बैठक खत्म हो चुकी है और जिसका इंतजार था वो घड़ी अब आ चुकी है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हर महीने दो से तीन बार कैबिनेट की बैठक बुलाते हैं, चर्चा करते हैं नेताओं के साथ कि आने वाले दिनों में कौन-कौन से मुद्दे रहेंगे जिसको लेकर Bihar सरकार कार्य करेगी। तो देखिए, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की कैबिनेट में 11 एजेंडों पर मुहर लगी है, जिसमें पूर्व जज सेवा से बर्खास्त नीतीश कैबिनेट ने 11 प्रस्ताव पर मुहर लगाई है, जिसमें कई नए पदों के सृजन को मंजूरी मिली है। अब अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं, जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की कैबिनेट ने जो फैसला लिया है उसमें क्या-क्या खास है और किन-किन लोगों को अधिक से अधिक फायदा होने वाला है। दरअसल मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कैबिनेट की बैठक के जरिए आने वाले दिनों में जो अगले महीने कार्य होने हैं और सरकार किन-किन मुद्दों को लेकर आगे बढ़ेगी उन पर बातचीत होती है, जिसमें कैबिनेट की बैठक में 11 एजेंडों पर मुहर लगी है और जो जानकारी निकलकर सामने आ रही है, सबसे महत्वपूर्ण फैसला सीएम नीतीश रोजगार को लेकर लेने जा रहे हैं। दरअसल रोजगार को लेकर अमूमन इस तरह की बातें सामने आती है और सीएम नीतीश कैबिनेट की बैठक के जरिए हर बार रोजगार पर चर्चा करते हैं। तो आखिर रोजगार को लेकर मुख्यमंत्री जब चर्चा करते हैं तो आने वाले दिनों में रोजगार की संभावनाएं कौन से क्षेत्र में कितनी है उसको लेकर सरकार आकलन कर रही है। बात की जाए तो नीतीश कैबिनेट में शिक्षा को लेकर जो महत्वपूर्ण प्रस्ताव है उसको लेकर चर्चा है और शिक्षा मंत्री ने जिन बातों का जिक्र किया, आपको याद होगा शिक्षा मंत्री कैसे जिक्र करते रहे हैं कि Bihar में गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने, देने के लिए जो शिक्षकों की बहाली है उसको लेकर सरकार संजीदगी से देख रही है और Bihar के अलग-अलग जिलों से रिक्तियां मंगाई जा रही हैं कि कहाँ कितनी रिक्तियां हैं, कौन से क्षेत्र में कितना वैकेंसी हो सकता है। और ऐसे में अब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की कैबिनेट की बैठक जो खत्म हुई है उसमें ये तय हुआ है शिक्षा विभाग को लेकर, साथ ही भवन निर्माण सहित जल संसाधन और कई महत्वपूर्ण फैसले लिए गए हैं। ट्रांसफर पोस्टिंग का पिछले दिनों जो मामला था उसको लेकर भी, और अभी तक मुख्यमंत्री सचिवालय के द्वारा Bihar में 11 फैसले लिए गए हैं, 11 एजेंडों पर मुहर लगी है और जिसमें महत्वपूर्ण मुद्दा रोजगार है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली, nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।